दोस्तों, आईपीएल के 60 मैचों के बाद देखिए Hardik Pandya और Andre Russell के आंकड़े। यह खिलाड़ी है सबसे ख़तरनाक। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे यूट्यूब चैनल Cricket DekhoJi में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आईपीएल के 60 मुकाबलों के बाद Hardik Pandya और Andre Russell ने कितने रन बनाए हैं, इनका एवरेज क्या है, इनका स्ट्राइक रेट क्या है, इन दोनों खिलाड़ियों ने कितने छक्के लगाए हैं, इन दोनों खिलाड़ियों के बारे में आज के इस वीडियो में हम पूरी तरह से कंपैरिजन करने वाले हैं, पूरी तरह से तुलना करने वाले हैं और बताने वाले हैं कि कौन सा खिलाड़ी है सबसे ख़तरनाक। आज के इस वीडियो में हम आपको विस्तार से बताएंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप भी IPL 2020 का बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हो तो इस वीडियो को दिल से लाइक ज़रूर करें। दोस्तों, आज के इस वीडियो का लाइक टारगेट सिर्फ 1000 लाइक का है, तो दोस्तों अभी के अभी इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो चलिए दोस्तों, बिना वक्त गवाए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, IPL 2020 की आधिकारिक तौर पर घोषणा हो चुकी है और इसकी तारीखों का ऐलान भी हो चुका है। IPL 2020 का पहला मुकाबला 19 सितंबर से खेला जाएगा और इसका अंतिम और फाइनल मुकाबला 10 नवंबर को खेला जाएगा। इस बार का आईपीएल का सीजन यूनाइटेड अरब इमिरेट्स में खेला जाने वाला है। जी हां दोस्तों, IPL 2020 का पहला मुकाबला चेन्नई सुपर किंग्स और मुंबई इंडियंस के बीच खेला जाएगा। यह मुकाबला दुबई के स्टेडियम में खेला जाएगा और आप इस मुकाबले को शाम साढ़े सात बजे से स्टार स्पोर्ट्स नेटवर्क पर देख सकते हो और मोबाइल पर देखना है तो हॉटस्टार एप्लीकेशन के ज़रिए से देख सकते हो। दोस्तों, IPL 2020 का हर कोई बेसब्री से इंतज़ार कर रहा है और इसीलिए आईपीएल के चर्चाओं का बाजार भी गर्म है। हर कोई दोस्तों आईपीएल की चर्चा करते हुए भी नजर आ रहा है। आईपीएल के सभी टीमों ने अब कसकर तैयारियां करना शुरू कर दी हैं और जल्द ही आप सभी को मैदान पर भी नजर आएंगे। दोस्तों, इस बार का आईपीएल बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है और ख़ास तौर पर बेहतरीन खिलाड़ियों पर सभी की नज़रें होने वाली हैं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे मुंबई इंडियंस के Hardik Pandya और कोलकाता नाइट राइडर्स के Andre Russell के बारे में। जी हां दोस्तों, Hardik Pandya और Andre Russell के बीच हम आपको बताएंगे उन्होंने आईपीएल के इतिहास में कितने मुकाबले खेले हैं, कितने रन बनाए हैं, उनका स्ट्राइक रेट क्या है और बताएंगे इन दोनों में से कौन है सबसे ख़तरनाक खिलाड़ी। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं सबसे पहले Hardik Pandya की। जी हां दोस्तों, Hardik Pandya ने आईपीएल के इतिहास में अभी तक उनके करियर में छियासठ मुकाबले खेले हैं, 66 मुकाबले Hardik Pandya ने खेले हैं। तो वहीं पर दोस्तों Andre Russell की बात करें तो Andre Russell ने आईपीएल के इतिहास में कुल 64 मतलब कि छियासठ मुकाबले खेले हैं। ऐसे में दोस्तों इन दोनों ने ही सेम टू सेम मुकाबले खेले हैं, सिर्फ Hardik Pandya ने दो मुकाबले ज़्यादा खेले हैं। अब दोस्तों बात करते हैं इन दोनों के रन्स के बारे में। जी हां दोस्तों, आप सभी को बता दें कि Hardik Pandya ने आईपीएल के इतिहास में छियासठ मुकाबलों में एक हज़ार रन बनाए हैं। तो वहीं पर दोस्तों Andre Russell ने चौंसठ मुकाबलों में 1400 रन बनाए हैं, 1400 रन Andre Russell ने बनाए हैं। तो वहीं पर Hardik Pandya ने एक हज़ार अड़सठ रन बनाए हैं। लगभग दोस्तों तीन सौ, साढ़े तीन सौ रन ज़्यादा यहाँ पर Andre Russell ने Hardik Pandya से बनाए हैं। तो मतलब कि यहाँ पर रन्स के मामले में अब यह बाजी Andre Russell जीतते हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं इन दोनों के हाईएस्ट स्कोर के बारे में। दोस्तों Hardik Pandya ने आईपीएल के इतिहास में अभी तक एक इनिंग्स में इक्यानवे रन का हाईएस्ट स्कोर बनाया है। तो वहीं पर दोस्तों Andre Russell ने अपने एक इनिंग में हाईएस्ट अट्ठासी रन बनाए हैं। ऐसे में दोस्तों यहां पर Hardik Pandya Andre Russell से आगे चल रहे हैं, लगभग बराबरी पर हैं, लेकिन Hardik Pandya ने इक्यास, इक्यानवे रन हाईएस्ट बनाए हैं। अब दोस्तों बात करते हैं इन दोनों के स्ट्राइक रेट के बारे में। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं Hardik Pandya की। दोस्तों Hardik Pandya ने एक सौ चौवन के स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी की है। आईपीएल में Hardik Pandya ने शानदार बल्लेबाजी की है और तूफानी बल्लेबाजी का भी नमूना दिखाया है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर अगर Andre Russell की बात करें तो Andre Russell ने आईपीएल में पूरे करियर में एक सौ छियासी के स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी की है। मतलब कि यहाँ पर सरासरी यहाँ पर Hardik Pandya से ज़्यादा बेहतरीन तरीके से यहाँ पर Andre Russell बल्लेबाजी करते हैं और बहुत ही ख़तरनाक बल्लेबाजी करते हैं और स्ट्राइक रेट के मामले में यहाँ पर Andre Russell आगे निकल जाते हैं। ऐसे में दोस्तों अब बात करते हैं यहाँ पर इन दोनों खिलाड़ियों ने कितने छक्के लगाए हैं आईपीएल में। तो सबसे पहले बात करें यहाँ पर Hardik Pandya ने यहाँ पर आईपीएल के इतिहास में अड़सठ छक्के लगाए हैं। अड़सठ छक्के यहाँ पर Hardik Pandya ने लगाए हैं। तो वहीं पर Andre Russell ने एक सौ बीस छक्के लगाए हैं। तो छक्कों के मामले में भी अब Andre Russell Hardik Pandya से आगे निकल गए हैं। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर कहीं ना कहीं यह कंपैरिजन देखने के बाद ऐसा लगता है कि Andre Russell जो कि कम मुकाबले खेलने के, मतलब कि दो मुकाबले उन्होंने कम खेले हैं, लेकिन Andre Russell का स्ट्राइक रेट, Andre Russell ने आईपीएल के इतिहास में ज़्यादा छक्के लगाए हैं, उनका स्ट्राइक रेट भी बहुत बढ़िया है और उन्होंने Hardik Pandya से ज़्यादा रन भी बनाए हैं। तो ऐसे में साफ-साफ जाहिर होता है कि अगर ख़तरनाक खिलाड़ियों की बात करें तो मेरे हिसाब से Andre Russell ख़तरनाक बल्लेबाज हैं। दोस्तों आपको क्या लगता है Hardik Pandya और Andre Russell में कौन है सबसे खतरनाक बल्लेबाज? उसका जवाब हमें comment बॉक्स में ज़रूर दे। साथ ही में दोस्तों Hardik Pandya के फैन हो तो इस वीडियो को एक Like ज़रूर करें, इस वीडियो को अपने व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही।